खबर इंदौर से है, जहां राव इलाके में रविवार को सुसाइड करने वाले दंपति सचिन और मोहिनी को लेकर कई चौंकाने वाली बातें सामने आई हैं। दोनों की मौत के लिए माता-पिता को जिम्मेदार ठहराने को लेकर भी खुलासा हुआ है। दोनों के बीच कुछ दिन पहले विवाद भी हुआ था, जो खजराना थाने तक पहुंचा था। यहाँ हम आपको बता रहे हैं वो कारण जिनके चलते पति-पत्नी ने सुसाइड कर लिया है। टीआई नरेंद्र सिंह रघुवंशी के मुताबिक बड़ा बाजार में किराए के घर में रहने वाले सचिन पटेल और उसकी पत्नी मोहिनी की आत्महत्या में जीजा राजकुमार से पुलिस ने पूछताछ की है। उसने बताया कि सचिन के परिवार में कोई नहीं था। बेरोजगार होने के चलते सचिन अपने सास ससुर के तानों से परेशान था, इसलिए वह अपनी पत्नी को ससुराल से दूर रखना चाहता था। पुलिस को शंका है कि रविवार को पहले दोनों के बीच कुछ तनाव हुआ, जिसके बाद उसने यह कदम उठा लिया। राजकुमार ने बताया कि राव में वह उनके पास आता जाता रहता था। सचिन ने कुछ दिन पहले उनसे कहा था कि उसे अब खजराना में नहीं रहना है, उसे राव में कमरा दिला दो। यहाँ वह अपनी तीन साल की बेटी हर्षिता और पत्नी मोहिनी के साथ रहेगा। इसके चलते राजकुमार ने दो दिन पहले अपने परिचित के माध्यम से सचिन को यहाँ कमरा दिला दिया था। सचिन यहाँ दो दिनों से रह रहा था। शनिवार रात को ही वह अपनी पत्नी मोहिनी को लेकर यहाँ पहुंचा था। मोहिनी कुछ समय से आंगनवाड़ी में नौकरी कर रही थी, जबकि संजय बेरोजगार ही था। इसी बात के चलते उसके ससुराल वाले उससे नाराज रहते थे। पहले इस बात को लेकर सचिन से उसका विवाद भी हुआ था, लेकिन मोहिनी ने मामले में सचिन का ही पक्ष लिया था। बताया जाता है कि पाँच साल पहले जब सचिन और मोहिनी ने शादी की थी तो मोहिनी के माता-पिता इस बात से खुश नहीं थे। वह सचिन को लेकर ताने कसते रहते थे। पुलिस के मुताबिक अभी तक जांच में मोहिनी के गले पर हाथों के निशान नहीं मिले हैं, जिससे उसके द्वारा प्रारंभिक तौर पर आत्महत्या करने की बात ही सामने आ रही है। वहीं मोहिनी के नाम से जो सुसाइड नोट दीवार पर मिला है उसे लेकर संशय है, क्योंकि मोहिनी के हाथ में हल्दी नहीं मिली है। वहीं सचिन के एक हाथ में हल्दी लगी है, लेकिन पुलिस ने वहां रखी मोहिनी की डायरी से दीवार पर लिखी राइटिंग का मिलान किया तो वह मोहिनी से मिल रही है। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक सोमवार को दोनों का पोस्टमार्टम कराया जाएगा और परिवार के बयान भी लिए जाएंगे।